हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Learning Group की डेली Current Affairs वीडियो में। आज है 10 अगस्त और 10 अगस्त से रिलेटेड जो भी Current Affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं इस वीडियो में डिस्कस किए जाएँगे। हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी आपको बताया जाएगा, तो वीडियो बिल्कुल ध्यान से सुनिए और नोट्स साथ-साथ बनाते रहिए। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, भारतीय सेना के द्वारा पर्वत प्रहार अभ्यास कहाँ पर आयोजित किया जा रहा है? भारतीय सेना के द्वारा एक अभ्यास जो है हाल ही में शुरू किया गया है और इसका नाम है पर्वत प्रहार। नाम याद रखना है आपको अभ्यास का, और ये आयोजित किया जा रहा है लद्दाख में। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। पर्वतीय क्षेत्रों में अपनी पकड़ मजबूत बनाने के लिए ये अभ्यास जो है वो सेना द्वारा किया जा रहा है। बात लद्दाख की हुई है तो चलिए मैप में देखते हैं लद्दाख कहाँ पे है। लद्दाख की कैपिटल है लेह और यहाँ के प्रेजेंट एलजी हैं श्री बी डी शर्मा। देश का पहला जियोथर्मल पावर प्लांट भी लद्दाख में बनाया जाएगा। इतना जो है आपको लद्दाख के बारे में इंपॉर्टेंट Current Affairs याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, पेरिस ओलंपिक 2024 में भारतीय एथलीट विनेश फोगाट ने संन्यास लेने की घोषणा की है। ये किस खेल से संबंधित है? हाल ही में विनेश फोगाट ने संन्यास लेने की घोषणा की है। पेरिस ओलंपिक 2024 में ये परफॉर्म कर रही थी और इन्होंने अब संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। तो आपसे पूछा गया है ये किस खेल से संबंधित है? ये रेसलिंग से संबंधित है। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। ये एक रेसलर हैं और ये संबंध रखती हैं हरियाणा से। आपको राज्य भी पूछा जा सकता है तो आप राज्य भी याद रखेंगे। ये हरियाणा की रहने वाली हैं। 2016 में इन्हें अर्जुन पुरस्कार दिया गया था और 2020 में सर्वोच्च खेल पुरस्कार मेजर ध्यानचंद खेल रत्न जो है इन्हें मिला था। कौन-कौन से पुरस्कार इन्हें मिले थे तो ये आपको रिलेट करके जो है इनके नाम के साथ याद रखने हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत सरकार ने नमामि गंगे मिशन 2.0 के तहत उत्तर प्रदेश और बिहार में कितने करोड़ की लागत से चार परियोजनाएँ शुरू की हैं? पहले तो आपको ये बात याद रखनी है कि नमामि गंगे मिशन जो है इसके अंतर्गत कौन से राज्य आ रहे हैं? उत्तर प्रदेश और बिहार। और इस मिशन के अंतर्गत चार परियोजनाएँ जो हैं इन दो राज्यों में शुरू की जाएँगी और इनकी टोटल लागत होगी 980 करोड़ रुपीस। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। लागत आपको याद रखनी है। इस परियोजना में गंगा और उसकी सहायक नदियों के पानी को जो है साफ किया जाएगा, उसकी गुणवत्ता में सुधार लाया जाएगा, इसीलिए ये परियोजनाएँ जो हैं वो शुरू की गई हैं। ये परियोजना जो है राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन का एक हिस्सा है, जिसकी शुरुआत जो है वो 2014 में की गई थी।
I hope इससे रिलेटेड सभी आपके पॉइंट्स क्लियर हुए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास चौथी सी ए वी ए जिसकी फुल फॉर्म होती है सेंट्रल एशियन वॉलीबॉल एसोसिएशन, महिला वॉलीबॉल नेशंस लीग का खिताब किस देश ने जीता है? हाल ही में महिला वॉलीबॉल नेशंस लीग का आयोजन जो है वो नेपाल के कैपिटल काठमांडू में किया गया और इसका चौथा सी ए वी ए खिताब जो है वो भारत ने जीता है। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। भारतीय महिला राष्ट्रीय वॉलीबॉल टीम ने ये खिताब जो है वो अपने नाम किया है। इन्होंने फाइनल में नेपाल को थ्री टू से हराया और ये खिताब अपने नाम किया था। होस्ट कंट्री कौन सी थी? तो नेपाल थी और नेपाल के काठमांडू का जो दशरथ स्टेडियम है वहाँ पे इसका फाइनल खेला गया है। भारत का ये सेकंड टाइम है जब इन्हें सी ए वी ए महिला वॉलीबॉल नेशंस लीग जो है जीती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रमा के एक क्रिएटर का नाम पासंग लहामू शेरपा के नाम पे रखा गया है, इसका संबंध किस देश से है? चंद्रमा के एक क्रिएटर का नाम इस व्यक्ति के नाम पे रखा गया है, नाम आपको याद रखना है पासंग लहामू शेरपा, और ये संबंध रखते हैं नेपाल से। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। ये क्रिएटर चंद्रमा के दक्षिण ध्रुव में है और इनके सम्मान में जो है इस क्रिएटर का नाम रखा गया है पासंग लहामू शेरपा। ये पहली नेपाली महिला थी जिन्होंने माउंट एवरेस्ट पे फतेह हासिल की थी और ये माउंट एवरेस्ट पे 1993 में पहुंची थी। क्वेश्चन रिलेटेड है नेपाल से, तो चलिए मैप में देखते हैं नेपाल कहाँ पे है। नेपाल की कैपिटल है काठमांडू और यहाँ की करेंसी है नेपाली रुपया। इतना जो है आपको नेपाल के बारे में पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, सबसे अधिक लोगों के डमरू बजाने के लिए गिनीज बुक वर्ल्ड रिकॉर्ड कहाँ पर बनाया गया है? ये रिकॉर्ड बनाया गया है उज्जैन में। बी ऑप्शन जो है इसका सही उत्तर होगा। 1500 से अधिक लोग जो हैं वो 10 मिनट के लिए 5 अगस्त को ड्रम बजाते रहे और ये रिकॉर्ड जो है गिनीज बुक में रिकॉर्ड हुआ। गिनीज बुक वर्ल्ड रिकॉर्ड क्या है? एक किताब है जो हर साल प्रकाशित की जाती है। इसकी शुरुआत जो है वो सन 2000 में की गई थी। अदर ऑप्शंस की बात करें तो ग्वालियर में 1500 लोगों ने एक साथ तबला बजाया था और इसका रिकॉर्ड भी जो है वो गिनीज विश्व रिकॉर्ड में दर्ज हुआ था। इंदौर की बात करें तो इंदौर में 24 घंटों में 11 लाख से अधिक पौधे लगाए और इसे भी गिनीज विश्व रिकॉर्ड में शामिल किया गया था। तो रिलेट करके सभी क्वेश्चन जो हैं आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, नंदिनी सहकार योजना को किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? नंदिनी सहकार योजना इसे लॉन्च किया है एनसीडीसी ने। बी ऑप्शन जो है इसका सही उत्तर है। एनसीडीसी की फुल फॉर्म होती है नेशनल कोऑपरेटिव डेवलपमेंट कॉरपोरेशन। इन्होंने ही नंदिनी सहकार योजना लॉन्च की है। ये योजना महिलाओं के लिए शुरू की गई है ताकि वे अपना व्यवसाय जो है, अपना बिजनेस जो है वो शुरू कर सके, उन्हें इसमें सहायता दी जा सके।
अदर ऑप्शंस की बात करें तो हाल ही में आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा एनटीआर भरोसा पेंशन स्कीम जो है वो लॉन्च की गई है। महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र में हाल ही में लाडला भाई योजना लॉन्च की गई है। लाडला भाई योजना के अंतर्गत प्लस टू करने वाले छात्रों को छः हज़ार रुपये, डिप्लोमा करने वाले छात्रों को आठ हज़ार और ग्रेजुएट स्टूडेंट्स को दस हज़ार रुपये जो है पर मंथ दिया जाएगा महाराष्ट्र सरकार द्वारा। तो इम्पॉर्टेंट योजनाएँ हैं और कौन कौन से राज्यों ने कौन सी योजनाएँ शुरू की हैं, ये आपको याद रखना है क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर बनता है। I hope ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। Thanks for watching.